करनाल के कुंजपुरा रोड पर नेवल के समीप दर्दनाक सडख हाथसा हुआ है ये हाथसा ट्रक और बाइक की भिरंद के बाद हुआ इस सडख हाथसे में 32 वर्षे रामफल युवक की मौत हो गई सडख हाथसे में युवक की मौत के बाद एक परिवार पर दुखो का पहार तूट पड़ा है परीजनों का रो रो कर बुरा हाल है मुरतक के परीजनों ने बताया कि रामफल निवासी उप्लाना शादी समारों में कुंजपुरा के समीप गया हुआ था बताया जा रहा है कि वहाँ से वापसी में नेवल के बाद किसी ट्रक ने बाइक सवार को टकर मार दी जिसमें बाइक पर सवार रामफल की मौत हो गई मौके पर पुलिस ने आकर मामले का संग्यान लिया एवं जांच शुरू कर दी पुलिस जाज अधिकारी ने बताया कि उन्हें सूचना मिली थी कि नेवल के समीप एक बाइक सवार को ट्रक ने टकर मार दी है जिसके बाद ट्रक चालक के खिलाफ मामला दर्ज कर ट्रक को कबजे में ले लिया गया है नोने बताया कि शव का पोस्माटम कराकर शव परिजनों को सौप दिया गया है आरोपी ट्रक चालक के खिलाफ मामला दर्ज कर गिरफतार करने के लिए कारवाई की जा रही है तो ट्रक वाला गरिफतार कर लिया अर राधी वो ट्रक कर लिया और चालक चालक कपता नहीं वो फरार है क्या करवाई जाएंगा से विलाफ पस कर रही हो अपनी जो करावाई भनती है लिए इसको देदी है तलाव मिल्कुल या शाम के समय मैं मशी ठाना खुंज पर ने एक सूचन देगी गवन नेवल के पास एक्सिडेंट हो ज़ए एक मोट स्लेकल वाले का एक्सिडेंट हो गया जोशी सूचना पर सब्सक्राइब एक्सिदेंट हुआ है तो खड़े ट्रंक में तक्र लगने में मौत हुई है तक्र लगने में राम फ्रम नाम का वैक्ति जो प्लाण गाओं करेंए अपने रिष्टेदार में ब्यानना गाओं गया वह था तो बियानना से बापिस आया तो शीष समें एक्सिदेंट हुआ है चालक फ्रार है चालक को ट्रक पोश्टमाटम करवाए गया अज पोस्टमाटम करवाए गया थैसे बाति ही जाए उसके पहलाप मामला कुछ रखेंगा है वां अगदमा दर्ज गरती है जी सिमन में चालक के क्या नाम है मरने वालेगा? मरने वालेगा नाम है रामुर। अपर्फेक्ट वेन्यू वेडिंग, लाँचिंग और पार्टी राजगराना एंजोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्प्राइज